Hello students, Welcome to EduTap मैं गिरिष कुमाइब, चलिए शुरू करते हैं आज नर्वस सिस्टम के practice questions तो जैसे कि हमने video 1, video 2 में practice सारे की सारे nervous system के बारे में हमने पढ़ा है आज हम शुरू करेंगे उसी nervous system से related कुछ practice questions ऐसे question जो आपके exam में maximum time पूछे जाते हैं और जो आपको आने की probability जिसकी सबसे ज़्याद आ रहती है clear चलिए शुरू करते हैं फिर पहले slide से हम देखते हैं which of the following together form nervous system तो चलिए आप हम बात करते हैं कि nervous system को कौन-कौन बनाते हैं सबसे पहले बात करी है brain के बारे में फिर पूछाए nerves फिर पूछाए spinal cord then all of these तो हम बात करते हैं brain क्या brain nervous system का part है बिल्कुल है हमने इसकी video video two lecture में हमने इसकी बात करी है brain के हमने हर parts के बारे में बात करी है तो आपको पता होना चीए कि brain किसका part है nervous system का part है फिर बात आती है nerves की तो obviously nerves देखो यहाँ पर कैसे dendrites show हुए हैं और फिर किस तरह से myelin cheats, strong cells जो हमने एक्जोन की बात करी थे और कैसे वो next neuron से connected है तो एक nerve cell बहुत सारे neuron से connected हो सकता है क्योंकि उसके बहुत से dendrites present होते हैं third है spinal cord क्या यह भी nervous system का part है बिलकुल है आपके पूरी body से nerves जो है वो spinal cord तक sensation nerves जो आपकी finger tip इवन आपके हर body part में nerves opening है तो वो spinal cord तक कौन लेकर जाएंगी तो यह सारे part किस चीज़ के है nervous system के तो आपको यह clear cut दिमाग में रखना है कि nervous system में brain भी आता है spinal cord भी आती है nerves भी आती है यह सारे मिलकर क्या बनाते है nervous system clear चलिए तो answer क्या होगा D option all of these बात समझ मैं ही चलिए next question हम करते है next question है which of the following statement is true about the cerebellum तो देखो सबसे पहली बात आपने इस चीज में confused नहीं होना कि cerebrum क्या है और cerebellum क्या है दोनों अलग अलग पार्ट है cerebrum 85% जैसा कि हमने video 1 में पढ़ा था कि cerebrum जो है वो 85% of brain बनाता है लेकिन जो cerebellum है वो बनाता है वो एक बिल्कुल छोटा सा medulla के पीछे वाले posture पर जो है present है यह काम क्या होता है इसका it regulate the muscle movement and locomotion जो आप चलते हैं movement करते हैं muscle की या फिर जो आप locomotion locomotion का मतलब होता है movement मतलब चलना एक हिसाब से तो आप locomotion से confuse मत करना locomotion होता है चलना movement भी जब move करते हैं तो यह पहला option तो बिल्कुल correct है क्योंकि इसका काम क्या है muscle movement और locomotion अगर आपको याद हो तो मैंने हर पार्ट के अलग से आपको यह functions भी करवाए हैं बात समझ मैं ही next है it is a part of brain obviously it is a part of brain brain के अंदर ही present है तो आप पार्ट अफ ब्रेन ही होगा तो answer d तो हो नहीं सकता तो answer would be c option इसमें क्या का है both a and b will be the answer बात समझ मैं ही चलिए next question है which of the following nerves arises from the skull and attached to the brain इसका मतलब हुआ कि ऐसी कौन सी nerves है जो हमारे skull से arise होती है मतलब हमारे upper portion से यह वाला जो portion है यहां से arise होती है और brain से attach होती है इसका मतलब है वो ऐसी nerves हैं जो सिर्फ upper portion के काम आती है कहा काम आती है सिर्फ upper portion के काम तो यहां पर इन nerves को क्या का जाता है जो हम अपर portion में क्या क्या आता है जिसे आइस आती है नोज आता है जो sensory face motor cells आती है आपके face पर अगर कोई टच करता है तेन tongue is also sensory nerves cells जो sensory जो आपको sense कराती है जो अपर portion में आती है फिर cerebellum ear auditory nerves होती है जो आपको audacity में help करती है आपके hearing में help करती है बात समझ महीं heart, lungs and stomach, liver first and spinal, spinal nerves यहां से जो यह first spinal nerve है इससे उपर वाले की बात की जा रही है अभी तो उपर वाले की जो nerves है तो spinal nerves तो उन्हें कहींगे नहीं क्यूंकि spinal nerves कहा से arise होती है spinal cord से बात समझ में spinal cord से क्या होती है spinal nerves जराइज होती है अगर आपको याद हो तो spinal cord के parts थे वह हम आगे वाली slides में discuss जरूर करेंगे तो thoracic nerve no it is a part of spinal nerves यही चीज में आपको कह रहा था कि हम इने आगे आपके discuss करें कि कितने parts होते है spinal cord के so that अगर आपको thoracic nerve या फिर caucasal nerves यह सारी टम्स है तो आप एचान सके तो caucasal nerve भी नहीं है क्योंकि यह भी किसका part है spinal nerves तो obviously the answer will be cranial nerves cranial nerves कहां से arise होती है cranium से clear cranium किसे कहा जाता है upper portion of head जो cranial cavity होती है जो cranium होता है upper part bony layer that is cranium तो यहां से कौन सी nerves arise होंगी cranial nerves बात समझ में चलिए next question है what is the unit of nervous system तो nervous system की unit क्या है मतलब किन चीज़ों से मिलके nervous system बनता है तो हमने बात की थी nervous system क्या है जिसमें क्या present हो neurons present हो तो वही क्या होगी इसकी unit भी वही होगी बात समझ में spinal cord तो नहीं है क्योंकि spinal cord में तो खुद बनी किस चीज़ से spinal cord nerves से ही बनी है neurons से ही बनी है तो हम तो बात ही वही कर रहे हैं smallest unit की बात कर रहे है कि किस से nervous पूरा nervous system जिसमें आपका brain भी आ जाता है nerves spinal cord nerves यह सारी nerves क्या होते हैं बहुत सारे networks हमने बात की थी dendrites present होते हैं neurons में clear इन dendrites में यह front वाला पार्ट क्या होता था dendrites और back वाला पार्ट इसका क्या दिखाता है synaptic vesicle बात समझ में यह क्या होते हैं synaptic vesicles और synaptic vesicle के साथ में दूसरी nerves के dendrites होते हैं और इस portion को का जाता है synaps तो एक brain में बहुत सारे trillion of synaps present हो सकते हैं और billion of neurons present हो सकते हैं बात समझ में कितने billion थे 86 billion of neurons हमने बात की थी video two slide में clear चलो तो synaps में आपको पता है transmission होता है signal का यहां पर vesicles होते हैं जो आगे क्या करते हैं neurotransmitter send करते हैं और यह neurotransmitter होते क्या है neurotransmitter जैसे dopamine या फिर N-acetylcholine तो mostly कौन सा आपको याद रखना है N-acetylcholine यह हमेशा question आ जाता है exam में तो आपको याद रखना है otherwise dopamine भी होता है clear तो यह आगे signal जैसे यहां पर जाएगा यह आगे signal को ट्रांसफर करें मैंने एक और चीज़ कही थी कि जो सिंग्लल ट्रांसमिशन है वह हमेशा देंड्राइट से यह exon terminal यह हम बात करते हैं synapse की तरफ ही जाएगा तो signal ऐसे ही flow करेगा हमेशा clear तो आप देख सकते हैं किस तरह से neural network जो brain में होता है कितना complicated और कितना complex यह होता है so that अभी तक हम brain को इतना समझ नहीं पहें otherwise it will be easy to understand brain अगर यह बहुत easily connected होते और यह काफी clearly connected होते clear चलो next question है next question है which of the following controls involuntary action in our body तो सबसे पहली बात तो हमें यह पता होना चीए कि involuntary actions क्या होते हैं सबसे पहले हमें यह पता होना चीए उसके लिए भी कि voluntary actions क्या होते हैं देखो involuntary होते हैं जो अपने आप हो जाए जो क्या हो अपने आप हो जाए जैसे जैसे मान लो अभी आप धूप में बाहर निकले सुबा उठके तो आपके आखे क्या हो जाती है बंद हो जाती है न तो वो क्या है? इन्वॉलेंट रिएक्शन अब इससे भी अच्छा एक्जामपल अगर आपको देखना है या जब भी आपको कोई देखे तो आप यह तो नहीं बोलते हैं कि आप ज़्यादा से धड़कना शुरू कर नहीं वो अपने आप धड़कता है अपनी मर्जी से हमेशा ही धड़कता रहता और कभी बंद नहीं होता इसका मतलब क्या है? कि वो वहां पर जो मसल की मुवमेंट है वो कैसी है? इनवोलंटरी मुवमेंट है तो इनवोलंटरी मीन्स जो अपने आप हो जाए जिसमें बृयन का रोल ना हो तो बृयन का रोल यहां पर नहीं होना चाहिए इसलिए यह actions क्या होते है, involuntary actions होते है अब बात यहां पर क्या की है कि which of the following is controlled involuntary action in the body तो यहां पर बताईए कौन सा involuntary action है जो body में जो control करेगा तो यहां पर medulla की बात की है जो mid brain में है medulla है जो spinal cord में medulla है जो hind brain में है या medulla है जो four में सबसे पहली बात कि यह है कौन? medulla ही है जो क्या करेगा आप में? यह involuntary action को control करेगा बात समझ में चलो अब इसको control कौन करता है medulla और कहां पर present होता है तो देखो आपको मैंने कहा जब diagram बनाया था तो आपको यह बताया था na medulla कहां पर present होता है it is present on यह वाला portion कौन सा होता था? hind brain का तो answer will be C option कहां पर present है? hind brain में present है जो medulla है वो hind brain में present है clear? तो यह brain stem क्या होता है? यह पूरा part brain stem होता है जिसमें hind brain यह आता है और हमने पढ़ा था med brain यह आता है इसके नीचे पोंच था then medulla था clear? और उपर वाली साज था hypothalamus then pituitary gland this one is cerebrum and this one is जो back वाला यह वाला cerebellum clear? तो आपको इस तरह से brain को देख करी आपको इसका पूरा structure ही आद हो जाना चीए एक पूरी तरह से समझ आ जाना चीए कि चीजें क्या लिख्या है और कैसे लिख्या है clear? चलो next question है देखो what is the speed of nerve impulse? बहुत अच्छा question है बहुत easily आप इसे solve भी मलब आपको पता होना चीज speed क्या होती है nerve impulse की? यह actually depend भी करता है इसलिए इसका answer हमेशा एक जैसा नहीं होगा तो मतलब AI option तो हो नहीं सकता क्यों? क्योंकि यह particular कोई speed नहीं होती है अगर कोई electrical signal है तो electrical signal हमेशा कैसा होगा? fast बात समझ मैं और जब कोई भी electric potential करके जो signal जाएगा I mean जो chemical signal होगा वो कैसा होगा हमेशा थोड़ा slow होगा तो इसकी speed fast भी हो सकती है slow भी हो सकती है तो answer will be B 0.52130 meter per second तो देखिए इतना तेजी से जो electric signal है वो हमारी body में दोड़ता है आप देख रहे हैं इतर nerves जो है यहां पर आप देख पा रहे हैं जिस तरह से neuron क्या कर रहे है electrical signal को pass out कर रहे हैं यहां पर आप दूसरी साइड आप देख सकते हैं किस तरह से neuron के अंदर से श्वान से होते हुए एक neuron signal pass out कर रहे है बात समझ मैं ही तो यह बहुत ही easy concept और आपको याद रखना है आपसे direct question यह exam में पूछा जा सकता है चलिए next question की तरह बढ़ते हैं white matter of the brain is consisting of तो आपको पता होना चीए देखो gray matter और white matter brain में present होता है gray and white matter तो आपको पता है कि white matter और gray matter में difference क्या है difference इतना सा है कि जो gray matter है वो exon के कौनसे part से बना होता है और dendrid से कौनसा part या mylen shoot से मैंने आपको video lecture में बताया है dyg myelin shoot जो होती है वो fatty acid से बनी होती है किषसे बनी होती है fatty या fatty substance यह हम बहु सकते हैं fat से बनी होती है किससे बनी होती है fat से और fat से जो चीज़ बनी होते है, that is white in color. तो मतलब, जो भी सारा white matter है, that is made up of fatty substance, which is present in myelin sheath. और myelin sheath को कौन प्रडूस करते हैं? swan cells. तो आपको ये चीज़ भी पता होने चीज़. swan cells क्या प्रडूस करते है? myelin sheath. अच्छा, इनका काम क्या होता है myelin sheath का? शाहिद हमने ये वीडियो लेक्चर में discuss नहीं किया है, तो मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ, myelin sheath का काम होता है to protect the signal, to protect the signal leakage. तो जो हम signal भेजते हैं दिमाग तक, उसकी leakage को prevent करता है. क्यों? कैसे? देखो, अगर उसकी leakage को prevent नहीं करेगा, तो क्या होगा? signal इदर उदर disturb या भिखर जाएगा और आपके brain तक इतना sharp signal नहीं पहुचेगा, just like ऐसा, समझ लीजिए आप कि आपके पाओं पर या आपके जो finger है पाओं की, उस पर किसी ने हतोडा मारा, तो अगर वो signal distribute हो गया, या इदर उदर चला गया, आपके brain तक एक concentrated उसी intensity से नही चुबा है, और आपके उंगली कट के निकल भी जाएगी, आपको सिर्फ ऐसा ही महसूस होगा कि किसी ने काटा चुबा है, कुछ ऐसा, चोटी मोटी दर लगी, आपको एहसास नहीं होगा कि आपके साथ कुछ, उतना intense हो चुगा है कोई चीज, बात समझ मैं, तो exon का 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 मैलीन चीट होती है, इसका काम आता है लेकेज ऑफ सिगनल और इंटैन्सिती को बना के रखना, किस चीज की इंटैन्सिती, जो सिगनल है उसकी इंटैन्सिती को ये रिटेन कर करके रखता है, साइनेप्टिक वैसिकल तो हो नहीं सकता, आमें पता है, ये एग्षों टर्मि चीज़ें clear हो रही होंगी बात समझ मैं नेक्स्ट कुश्चन है नर्व्स देट ट्रांस्मिट इंपल्सेज टू थे सेंट्रल नर्वस सिस्टम इस कॉल्ड तो अब देखो सबस्वेल एक फ्रेट कोईस्टन इस सबसे अप एक देखना है कि नर्व्स जो इंपल्स नर्व्स को ट्रांस्मिट करती है वतल उन्हें भेजती है कहां CNS के पास, Central Nervous System is CNS, हमने दो तरह के पड़े हैं न, PNS और CNS, Peripheral Nervous System, जो सारी की सारी बोड़ी से सिग्नल लेकर कहां पर आती है, Central Nervous, Central Nervous System क्या है, Primary Role Play करता है हमारे Nervous System में, यह क्या करता है, सारी की सारी Sensory Cell से क्या करता है, Nervs इखठी करता है, और हमारे CNS में क्या होती है, फिर पूरी Evaluation होती है, पूरी चीजों को पर्खा जाता है, जांचा जाता है, फिर उसके बाद उसे Respond किया जाता है, बात समझ मैं ही, तो जैसे अब Answer क्या होगा, Sensory Neuron, जो Transmit करते हैं Impulses को Central System की तरफ? Yes, it is Sensory Neuron, और जो उसके बाद जो Interpretation होगी, जो Evaluation होगी Signal की, और उसके बाद जो Response होगा, क्या होगा? Response होगा, वो Response कौन लेकर आएगा? बाकि उस Target साइड तक, Target साइड का मतलब है, मान लीजिए मेरे हाथ पे कुछ चीज ने काट दिया है, तो अभी भी मेरा हाथ उसके मुह की पास है, जिसने मुझे काटा है, लेकिन जैसे उसने काटा मेरे दिमाग मेरे दिमाग में एकदम से हाथ क्या कर दूँगा, हटा दूँगा, तो वह वो जो सिगनल आपके ब्रेन तक लेकिए, 2000 सेंसरी नूरॉन, अब वो सिगनल से रिस्पॉंड कौन लेकर जा रहा है, वो होते हैं, मोटर नूरॉन, कौन से होंगे, मोटर नूरॉन, यहाँ पर आप देख सकते हैं, जो सैंसरी नूरॉन है, वो रिसेप्टर से CNS तक लेकर जाते हैं relay क्या करते हैं relay neurons होते हैं जो CNS में ही transmission का काम करते हैं signal को इधर से उधर जल्दी से interpretation जो भी होती है तो ये बहुत fast होती है आप सोच सकते हैं relay neuron कितना तेजी से काम करता है and then motor neuron आते हैं जो क्या करते हैं CNS से effector मतलब target side तक लेकर जाते हैं बात समझ मैं तो आपको ये तीनों neuron ध्यान में रखने हैं इन तीनों neuron का बहुत ही essential role है हमारी nervous system में और ये तीनों में थोड़ा थोड़ा difference होता है इसलिए तीनों अलग है और तीनों का काम अलग है बात समझ मैं बहुत आसान सा concept है आपको बस याद रखना है clear चलिए next slide की तरह बढ़ते है next question है what are the components of nervous system तो मुझे आपको बताएए what are the components of nervous system ये बहुत आसान question है और आप मुझे इसका answer दे सकते है components वो होते हैं जिन से मिलके nervous system बनता है clear तो ऐसे कौन से components है जिन से मिलके nervous system बनता है देखो सबसे पहले आता है neuron चारों options में neuron है तो हमारे लिए इस ताइम चारों option open clear next है exon exon भी चारों options में तो ये भी हमारे लिए open है then है myelin sheath, dendrites, brain या dendrites तो हमें अब पता लग जाना चाहिए exon के बाद हम dendrites की भी बात करते है myelin sheath भी होती है brain brain का यहाँ पर वैसे role है पर चलो माल लेते हैं चलो brain भी है अब बात आती है organs organs हमारे nervous system में नहीं आएंगे components organ नहीं आएंगे organ तो site है जहाँ पर ये respond होगा तो वहाँ पर ये कोई nervous system नहीं बना रहा फिर A option तो cancel होता है B option में myelin sheath brain feet feet यहाँ पर गलत है क्योंकि feet तो एक responding site है वो की nervous system का part नहीं है तो ये भी answer गलत होगा C option में outside world है जो की option में आना नहीं चाहिए outside world से हमने क्या लेना देना हमारा nervous system तो अलग है उससे हम effect हो सकते हैं बट वो nervous system का part नहीं है हमारे clear तो फिर option बसता है D तो ये ABC answer नहीं होगा D answer होगा जिसे myelin sheath brain है spinal cord है sensory and motor nerves है sensory and motor nerves के बारे मैं आपको बता चुका हूँ sensory जो लेकर जाती है कहां से कहां ये लेकर आती है पूरी body से CNS की तरफ और ये भाई साब CNS से लेकर जाते हैं या motor जो nerves हैं वो CNS से पूरी body की तरफ signal लेकर जाते हैं clear? चलिए last question जो अब है that is what is a disease that affect the nervous system तो ऐसे कौन से disease है जो nervous system को affect करती है चलिए epilepsy arthritis both A and B and cancer cancer तो ये नहीं होता it is uncontrolled growth of cell अगर हम cancer की बात करें तो this is uncontrolled growth of cell जो cell क्या करते हैं growth करते हैं बीना किसी control के those are uncontrolled clear cells cancer होता जो A and B arthritis is related to bone ये भी नहीं है ये तो हो इनी सकता epilepsy is related to nervous system देखो आपको अगर पता हो तो epilepsy के क्या होते हैं कुछ जो है हमारे symptoms होते हैं जैसे temporary confusion जिसको epilepsy की दिक्कत हो जाती है वो क्या हो जाता है temporarily confused हो जाता है उसे कुछ पता नहीं चलता वो क्या कर रहा है starting spell staring spell शुरू हो जाते है uncontrolled jerking शुरू हो जाती है I mean वो पता नहीं चलेगा movement arms, legs कहीं भी हाथ-पाँँ में दरो-दर बच्शते रहेंगे बिना किसी मतलब के it's kind of epilepsy जो symptoms होते है loss of consciousness and awareness consciousness खत्म हो जाएगी awareness खत्म हो जाएगी अगर उसे इधर बुलाएंगे तो जाएगा वो दूसरी साइट यह सारी चीज़े होनी शुरू हो जाएगा अगर आप न और्स की तरफ बुलेंगे तो साउथ की तरफ चलना शुरू हो जाएगा तो यह सारी चीज़ें कब होती है कौन से यह होते है epilepsy अगर किसे हो जाएगा then psychic symptoms such as fear, anxiety and deja vu यह सारे psychic symptoms भी क्या करता है epilepsy वाला patient जो है वो शो करता है उन्हें क्या हो जाते है I mean fear सा शुरू हो जाता है बिना किसी चीज़ के वो जैसे phobia है उस type की चीज़े हो जाएगी या फिर जो anxiety है anxiety उन्हें बहुत चोटी चीज़ों से शुरू हो जाती है जैसे कोई भी चीज से किसी भी चीज से किसी भी kind of anxiety उन्हें शुरू हो जाएगी बिना किसी मतलब जिसके लिए नहीं होनी चीज़े and deja vu is a kind of signal transmission जिसमें हमें ऐसा लगता है कि हमें हमारे साथ कोई भी चीज twicely happen हो रही है या दो बार happen हो रही है हमें ऐसा लगता है कि यह चीज़ पहले हो चुकी है adjust कि आपकी जो brain है उसको signal दो बार चला जाता है twice चला जाता है क्यों चला जाता है due to failure of nervous system यह है कि जब भी आपका nervous system fail होगा तो कोई एक signal हो सकता है आपको दो-दो बार पहुंचे तो आपका brain उसे interpret करके वे ही बताएगा कि यह signal यह चीज तो पहले हो चुकी है that is deja vu clear यह सारे question I hope आपको help करेंगे आपके आने वाले exam में I hope यह question आपको पसंद आयोंगे आपको अच्छे लगेंगे और आपने कोशिश कियोगी video pause करकी questions solve करने की अगर आपने nervous system पे video 1 और video 2 नहीं देखें तो please जाईए और देखिए so that आपको यह videos अच्छे से समझ आए और आप इनको कर सकें यह सारे questions बहुत 30 ही हैं बहुत आसानी से के जा सकते हैं और बहुत important chapter भी है क्योंकि आपके brain से maximum question आपके exam में पूछे जाते हैं और हर साल पूछे जाते रहे हैं तो आपने यह वाला chapter छोड़ना नहीं है और बाकी के जितने भी human body से related जितने भी parts के हमने पढ़े हैं वो आपने अच्छे से करने हैं आपका biology से एटलिस कोई question गलत ना हो और आप उसे question को गलत ना करें clear? तो I think जो यह epilepsy है यहां पर आप देख सकते हैं इस से related बहुत सारे symptoms यहां पर दी हैं यह जो आप पढ़ सकते हैं कि क्या क्या trigger होता है अलगा होगा अपने views बगर आप discussion forum पर दे सकते हैं अगर आपको कोई query करने हैं तो वो भी आप discussion forum पर कर सकते हैं clear? Thank you so much, thanks for watching